सब इसाथियों को नमस्कार कोशी कोटी कल्चर भारम से एक और वीडियो आपको दिखा रहा हूँ किसान साथियो प्राकर्ति खेती और केमिकली खेती में कितना अंत्र है आप खुद देख लेना इस वीडियो के अंदर मैं आपको देखा रहा हूँ जो अभी जुताई करवा और जहां पर यूरिया डियेपी दूसरे केमिकल ज्यादा डलते हैं वहां पर ये पक्सी नहीं आते हैं ये अंतर दिखाने के लिए मैं आपको वीडियो बना रहा हूँ ये देखिए अभी मैंने जुताई करवा था इसके अंदर नमी है और स्वहिल के अंदर मित्रकीट है और ये जो बुगले पक्सी आप देख रहे हैं ये सबसे बड़े मित्रकीट है अपने जो की जमीन के आरमफुल कीडों को खाके जमीन की पोशकता को बढ़ाते हैं और हमारी जो अंदर सोयल जो इंसेक्ट होते हैं डिजीज होती हैं इसको कम करने में हमारी साहता करते हैं ये देखिए बहुत ज्यादा मात्रा में आपको वाइट वाइट भुगले वाइट पक्सी इसको मेरे को ध्यान में निहारावी आपे हर्याना में क्या बोलते हैं लेकिन मेरा जो उदेश्य है जमीन को आप इतना प्राकरती कि नैचुरल बना दीजी ताकि जब भी कोई च पक्सी नंबर ओफ एनिमल मैक्सिमम एनिमल आपके खेत के इंचेक्ट को खा लें उसका जो प्राकरतिक यूजीज है वो बढ़े यही उदेश्य था मेरा मैंने इनको देखा कि बहुत जादा मात्रा में अपने चोंच से अंडर सोल जो इंचेक्ट है उसको निकाल निकाल क खा रहे हैं और हमारे सबसे अच्छे बड़े मित्तरकित है यह पराकरतिक यह एक अभी अंग है इससे आपको अंदाजा हो गया कि हम बहुत कम कैमिकल का प्रियोग ना के बराबर हम सेफ सब्जी सेमी और गेनिक हम बार बार यही बोलते हैं कि हम सेमी और गेनिक पर डवलप कर रहे हैं यह देखिए इसके अंदर भी मटर था मैंने बिजाई का हर्वेस्टिंग का दो त्री जुताई करवाई है और जुताई के बाद यह इतने सारे पक्सी जमीन के अंदर जो भी इन्शेक्ट है उसको खाने के लिए आ गई है तो आप भी अपनी जमीन को प्राकरतिक नेचुल तरिके से रखिए ताकि यह पक्सी भी आपके खेत में आसके और जितने भी आरम फु पर फाइदा होसके आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद भारत माता कीजए